आज हम आपको कॉलियस लगाने के बारे में बताएंगे कि कॉलियस कैसे लगाया जाता है वीडियो में बने रहें और हमारे वीडियो अन तक देखें और इसकी मत करना देखो कॉलियस बहुती सुन्दर पोदा होता है और इसे किस परकार लगाते हैं देखो कॉलियस की ये दूसरी डिजाइन है बहुती सुन्दर है आप देख सकते है और कॉलियस की तीसरा कलर ये है बहुती प्यारा इन सब के बारे में हम बताएंगे कि ये कॉलियस कैसे कटिंग से त्यार होता है और माता बहने और भाई बहन अपने घर पर कैसे त्यार करते हैं आप देख सकते हैं ये कोल्यट का पौदा है हम उसको काटर या कैंची चाबू से ऐसे काटना है ये देखो ये देखो ऐसे ही इसी को हमें ऐसे काटना है देखो लगाने की भी थी यह काली पॉलितिन होती है जबकि हमने इसमें बर्मी कंपोज और फोटिलाइजर डार रखा है इसे कैसे लगाते हैं इसे करके पहले आप इसे इसमें थोड़ा सा शुरा करने के बाद इसे ऐसे लगाओ और यह आप देख सकते हैं यह हमारा पॉदा तैयार है दूसरा भी आप इसी प्रिकार एषे करने के बाद आप इसे ऐसे लगा सकते हैं यह हमारा तेयर है हम कुछ दिन बाद देखते हैं पोदा कैसे बड़ा हो गया और कितना बड़ा हो गया देखो एक हपते बाद हमारा कॉलेस तयार हो गया है और आप देख सकते हैं हमारा बहुत ही प्यारा इतने बड़ा कॉलेस है जो कि कटिंग से तयार हो गया है तो दोस्तों वीडियो को ऐंकरें के हम आपको और कटिंग के बारे मताएंगे यह जेड़ प्लांट का पौधा यह भी कलम से त्यार होता है जाए प्लांट के लिए डाल सकते हैं और अपने घर में कटिंग लगा सकते हैं तो दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगई तो लाइक कमेंट और सेर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद